सबसे पहले मैं एक मटका लोंगी तेड़ा कोटा का और उसे अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद मैं उसे ट्रैक्टर इमल्सन के वाइट कलर से पेंट कर दूँगी आप चाहे तो कोई भी वाइट कलर से पेंट कर सकते हैं फिर इसे ड्राई होने के लिए रख दी जाब मेरा मटका पूरी तरह से ड्राई हो किया अब मैं इसे डिजाइन करोंगे उसक लिए मैं ने पैंसिल से मार्किन कर लिया और प्रेड अक्रेलिक कलर से उसे पेंट कर लिया रेड अकडिलिक कलर से पेंट हो जाने के बाद अब मैं इसके उपर छोटे-छोटे फ्लावर्स और लिप्स वाले डिजाइन बनाऊंगी आप अपने चोईस के कोड़ी कोई भी डिजाइन बना सकते है रेड और वाइट का कॉंबिनिशन अच्छा लगता है इसलिए मैंने ये रेड और वाइट का कॉंबिनिशन लिया है अब फ्लावर बनने के बाद मैं थोड़े लिफ्स और ब्रांचेस बनाऊंगी और इस तरह मैं मेरे डिजाइन को कम्प्लीट करूँगी ये बहुत ही सिम्पल डिजाइन था बट ये देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा ये दिखिए जब आपका डिजाइन कम्प्लीट हो जाए तो ये ऐसा दिखेगा अब मेरा मटका रेडी हो गया है अब मैं इसे डिजाइन करूँगी कि मैं किस तरह इसे अपने घर के कॉर्णर में डेकॉरेट कर सकती हूँ इसके लिए मैंने लोकल जो फ्लावर्स मिलते हैं उनी का मैंने यूज किया है लोकल फ्लावर और पत्तों से इसे सजाओंगी और इस तरह मैंने गेंदे के फूल दन फिरंगी पानी गुलाव इन सबसे मैंने ये अपने कॉर्णर को सजाया आप इसी तरह इसे सजा सकते हैं और पूरी तरह से सजने के बाद यह ऐसा दिखेगा झाल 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 झाल